Hello guys, welcome to our channel Medi Stuff Educations. आज की ये वीडियो स्पेशली उन स्टूडेंट्स के लिए है जो बाहर विदेश में कोविड 19 पैंडमिक की वजह से फंसे हुए हैं और साथ ही अपने घर लौटना चाहते हैं। विदेश मंत्रालय ने बाहर फंसे लोगों को देश में वापस लाने के लिए एक योजना तैयार की है। शनिवार को कैबिनेट सचिव राजीव गौबा के द्वारा आयोजित की गई एक मीटिंग में बड़े अधिकारियों के सामने ये योजना दिखाई गई है। हम आपको बताना चाहते हैं कि इसमें शामिल ये है कि भारत के अलग अलग राज्यों में कहाँ से और कितनी उड़ानें जाएगी और साथ में यही इंश्योर किया जाएगा कि बाहर से आ रहे लोगों को किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन ना हो, सबके पास कोविड 19 नेगेटिव सर्टिफिकेट रहना ज़रूरी होगा। आए जाने के बाद जांच की जाएगी किसको होम क्वारंटीन में रहना है और किसको आइसोलेशन वार्ड में रखना है। बता दें कि भारत के अलग अलग राज्यों के एयरपोर्ट्स पर स्पेशल उड़ानों की योजना बनाई जा रही है। साथ में ही तैयारी भी अपनी चरम सीमा पर है। उड़ानों के साथ साथ जहां संभव होएगा वहां नौ सैनिक जहाज़ों का भी इस्तेमाल करेंगे लोगों को अपने भारत देश लाने के लिए। जो लोग इस वक्त उम्मीद लगा के बैठे हैं वो लोगों को थोड़ा और इंतज़ार करना पड़ेगा। हो सकता है कि मई के पहले हफ्ते से ये काम शुरू किया जाएगा। आपके दोस्त या फैमिली मेम्बर्स जो भी विदेश में फंसे हुए हैं उनको ये वीडियो शेयर कीजिए और कोविड 19 लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमारे चैनल मेडिस्टफ एजुकेशन को सब्सक्राइब कीजिए।